तो यहाँ पर हमने चार से पाँच लाल साबुत मिर्च लेकर सॉक करके रखी थी। चलिए उसका हम पेस्ट बना लेते हैं। इसको हमने ग्राइंड कर लिया है। फ़िलहाल इसको हम साइड में रखते हैं और हम एक बाउल लेंगे और यहाँ पर हमने 250 ग्राम पनीर लेकर क्यूब्स में कट कर लिया है। चलिए इसको ड्राई मैरिनेट करते हैं। टू स्पून हमने यहाँ पर कॉर्नफ्लोर लिया है। टू स्पून ही हम मैदा लेंगे। हाफ़ स्पून हम यहाँ पर salt का इस्तेमाल करेंगे और हाफ़ स्पून हम ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे। और थ्री फोर स्पून हम यहाँ पर kashmiri mirch का इस्तेमाल करेंगे कलर देने के लिए। इसको अच्छे से टॉस कर लें। इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला और हल्दी का भी इस्तेमाल करेंगे और इसको फिर से अच्छे से टॉस कर लेंगे ताकि पनीर हमारा अच्छे से कोट हो जाए और तलने पर ये फटे ना। देखिए कितना अच्छा कोट हो गया है। इसको अब हम साइड में रखते हैं और गैस पर एक कढ़ाई रख देंगे और उसमें ऑयल डालेंगे और उसको अच्छे तरीके से गर्म होने के लिए रख देंगे। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। चलिए चेक कर लेते हैं एक क्यूब डालकर। तो आपने एक एक करके ही क्यूब डालना है, हो सकता है आपस में चिपक भी जाएं। और टू थ्री बैचेस में हम इसको तल लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है और ये बाहर से बहुत क्रिस्पी है और अंदर से बहुत सॉफ्ट होगा। और इसी तरीके से बाकी पनीर को भी हम तल लेंगे। और सारा पनीर हमने इस तरीके से तल लिया है। अब इसमें से ये देखिए, इसमें से हम थो, ऑयल थोड़ा कम कर देंगे और अब इसको हम तड़का लगाएंगे। और ये देखिए पाउडर मसाले हमारे बच गए थे, उसी में हम यहाँ पर फोर स्पून yogurt डालेंगे। और साथ ही में जो हमने red chilli paste बनाया था उसको भी ऐड कर देंगे। और वन स्पून हमने यहाँ पर रेडीमेड ginger गार्लिक का पेस्ट लिया है और टू स्पून हम tomato ketchup के डालेंगे और वन cap हमने यहाँ पर white vinegar का इस्तेमाल किया है। ये हमारा एक घोल बनकर तैयार हो गया है और इसको अच्छे तरीके से अब मिक्स कर लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा चॉप धनिया डालेंगे और साथ ही में हम इसमें करी लीव्स का भी इस्तेमाल करेंगे।
और ऑयल में हम तड़का देने के लिए जीरा डालेंगे। उसके बाद हम क्रश्ड किया हुआ गार्लिक डालेंगे और ग्रेटेड ginger का इस्तेमाल करेंगे और हमने करी लीव्स को भी इसमें इस्तेमाल किया है। अब जो हमने घोल बनाया था उसको डालकर हम थोड़ी देर इसको फ्राई करेंगे। और यहाँ पर हमने कुछ चॉपिंग करके रखी थी जिसमें शिमला मिर्च को हम सबसे पहले ऐड करेंगे। थोड़ी हार्ड होती है, वैसे हमें इसको क्रंची ही रखना है। और एक हरी मिर्च डाली है और कुछ हमने अनियन डाइस्ड किए हुए रखे थे उनको भी डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे। अब हम तला हुआ इसमें हम पनीर डालकर उसको अच्छे तरीके से टॉस करेंगे ताकि सारी जो ग्रेवी है इस पर लग जाए अच्छी तरीके से। जी हाँ, हम paneer65 ही बना रहे हैं और साथ में हमने यहाँ पर उसका कुछ सैलेड तैयार किया है। कैबेज, ऑरेंज gajar और beetroot हमने ग्रेट करके रखा था, उनको मिक्स करके हमने इसका सैलेड बनाया है जैसे रेस्टोरेंट में होता है। लीजिए, हमारा paneer65 बनकर तैयार हो गया है। आप इसको गर्मा-गर्म सर्व कीजिए, starter के रूप में सर्व कीजिए किसी पार्टी में। तो आपको मेरी recipe कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आप बताना ना भूलें। और देखिए, ये एक कट करके भी दिखा देते हैं और ये बाहर से क्रिस्पी और अंदर से उतना ही सॉफ्ट है। देखिए कितने आसान तरीके से हमने इसको घर पर बनाया है। आप भी ट्राई ज़रूर करें।